नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। Punjab में पहली बार अकेले दम पर सियासी मैदान में नजर आ रही भाजपा को आगे कई अग्नि परीक्षाओं से गुजरना होगा। राज्य में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले BJP के समक्ष कई चुनौतियां हैं। पार्टी राज्य में अपनी नई पहचान बनाने और चुनौतियों को पार करने के लिए खास रणनीति पर काम कर रही है। कृषि सुधार कानूनों को लेकर करीब 22 दिन से दिल्ली की सीमा पर बैठे किसानों में भले ही केंद्र की भाजपा सरकार के प्रति गुस्सा चरम पर हो, लेकिन Punjab में भारतीय जनता पार्टी आने वाले नगर निगम और नगर परिषद के चुनाव में अग्नि परीक्षा देने की तैयारी में जुटी हुई है। Punjab में पहली बार अकेले चुनावी मैदान में उतरने जा रही भाजपा के नेता तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद उत्साहित हैं। भाजपा के प्रदेश प्रधान अश्विनी शर्मा का कहना है कि केंद्र सरकार लगातार किसानों का धरना खत्म करने के लिए प्रयासरत है। Punjab में भाजपा अपने दम पर पूरे जोशो खरोश के साथ चुनाव लड़ेगी। राज्य में 9 नगर निगमों, 109 नगर परिषद और नगर पंचायत के चुनाव का बिगुल कभी भी बज सकता है। ऐसे में भाजपा की सबसे बड़ी चुनौती कृषि सुधार कानून आने के बाद से किसानों और ग्रामीण क्षेत्र में उत्पन्न हुए गुस्से को शांत करने की है। भाजपा के लिए राहत वाली बात यह है कि 9 नगर निगमों में शहरी मतदाताओं का प्रभाव है। इनमें से अधिकतर वो क्षेत्र हैं जहां भाजपा का पहले से ही मजबूत आधार रहा है। किसान आंदोलन के बाद से शहरी और ग्रामीण मतदाताओं का भी विभाजन हुआ है, लेकिन भाजपा की बड़ी चिंता नगर परिषद को लेकर है। नगर परिषद चुनावों में सभी सीटों पर प्रत्याशी खड़ा करना BJP के लिए एक बड़ी चुनौती है। भाजपा के महासचिव सुभाष शर्मा कहते हैं कि बड़ी संख्या में लोग भाजपा की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि 4 साल में सत्तारूढ़ Congress पार्टी का रिपोर्ट कार्ड इतना खराब है कि लोग अब Congress पर विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। Punjab BJP भले ही निर्भीक होकर चुनाव की तैयारी में जुटी हो, लेकिन इस पर सबकी नजरें टिकी हैं कि बगैर अकाली दल के चुनावी मैदान में भारतीय जनता पार्टी की ओपनिंग कैसी रहेगी। Punjab के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने कुछ समय पहले कहा था कि भाजपा का राज्य में कोई अस्तित्व नहीं है। उन्होंने कहा था कि 2022 में राज्य की 117 सदस्यीय विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए भाजपा का स्वागत है, लेकिन वो गठबंधन साझेदार के बगैर एक सीट भी नहीं जीत पाएगी। इसके जवाब में भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुघ ने कहा था कि उनकी पार्टी Punjab की सभी एक विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए युद्ध स्तर पर तैयारियां कर रही है। गौरतलब है कि कुछ समय पहले केंद्र के कृषि कानूनों को लेकर भाजपा के पुराने सहयोगी Shiromani Akali Dal ने राजग का साथ छोड़ दिया था। भाजपा अकाली दल के बीच गठबंधन के दिनों में सीट बंटवारे के फॉर्मूले के तहत Punjab की 13 लोकसभा सीटों में 3 पर भाजपा जबकि अन्य सीटों पर शिअद चुनाव लड़ती थी। वहीं विधानसभा की 117 में से 23 सीटों पर भाजपा जबकि शेष पर शिअद अपने उम्मीदवार उतारती थी। Punjab में नगर निगम और नगर परिषद के चुनाव से ये संकेत मिलेगा कि 2022 के विधानसभा चुनाव का रुख किस तरफ होगा। यही कारण है कि भाजपा नगर निगम चुनाव को बेहद गंभीरता से देख रही है। सुभाष शर्मा कहते हैं कि किसानों को नजरअंदाज बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है। केंद्र सरकार इस समस्या का हल ढूंढने में जुटी हुई है। उम्मीद है कि बहुत जल्द इसका समाधान भी होगा और स्थिति भी सामान्य होगी। Shiromani Akali Dal से गठबंधन टूटने के बाद भारतीय जनता पार्टी पूरे Punjab में अपने पैर जमाने की कोशिशों में जुटी हुई है। पार्टी Punjab की सियासत में गैर जट कार्ड खेल सकती है। दरअसल कृषि सुधार कानूनों का विरोध करके Congress, Shiromani Akali Dal और आप जहां एक छोर पर खड़ी हैं, तो ये कानून लागू करने वाली भाजपा दूसरे छोर पर खड़ी नजर आ रही है। शिअद से नाता टूटने के बाद भाजपा के पास मौका है कि वो मालवा में अपना आधार मजबूत कर सके। विस्तार के लिए भाजपा के सामने खास तौर पर राज्य की वो आरक्षित सीटें हैं और राज्य में दलित वोट बैंक भी सबसे ज्यादा है। पर Punjab में जट राजनीति के प्रभावी होने के कारण दलित वर्ग से कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बना। अब Punjab में भाजपा का फोकस हरियाणा में अपनाए गए गैर जट राजनीति के फॉर्मूले पर है। भाजपा राज्य में Shiromani Akali Dal के साथ गठजोड़ में केवल 23 सीटों पर ही चुनाव लड़ती थी। इनमें केवल 5 आरक्षित सीटें थी। अब भाजपा की नजर राज्य की 34 आरक्षित सीटों पर है, यानी पार्टी के पास 29 और आरक्षित सीटों पर विस्तार करने का रास्ता खुला है। राजनीति के जानकारों के अनुसार अगर किसान वोट बैंक भाजपा से नाराज भी है तो भी गैर जट सिख वोट के सहारे भाजपा विरोधियों को कड़ी टक्कर दे सकती है। इन सीटों पर भाजपा ऐसे नए चेहरों की तलाश में है जो राजनीति से तो दूर रहे हैं, लेकिन लोगों में उनकी छवि साफ सुथरी है। भाजपा के पास माझा और दोआबा के जिलों अमृतसर, जालंधर, पठानकोट और होशियारपुर में अच्छा वोट बैंक भी है। इस बात की संभावना भी है कि हिमाचल के साथ लगती कंडी बेल्ट में भी भाजपा बेहतर टक्कर दे सकती है। किसान संघर्ष के समय व्यापारी वर्ग को नुकसान हुआ और वो किसानों से दूर होने लगे हैं, जिसमें बड़ी संख्या में शहरी सिख भी शामिल हैं। निश्चित तौर पर भाजपा की इन पर नजर है। Congress के प्रदेश प्रधान सुनील जाखड़ की ओर से Punjab को हुए आर्थिक नुकसान के बयान से साफ है कि Congress भी अब ये समझने लगी है कि शहरी वर्ग नाराज हो रहा है। पिछले विधानसभा चुनाव में Congress को शहरी वोट बैंक के कारण ज्यादा सफलता मिली थी। भाजपा के प्रदेश महासचिव डॉक्टर सुभाष शर्मा ने कहा कि अनुसूचित जातियों को सही अर्थों में उनका प्रतिनिधित्व भाजपा ही देगी। भाजपा ने सत्ता में रहते हुए पूरे पांच साल के लिए विधायक दल का नेता एक दलित को ही बनाया। आज तक किसी पार्टी ने ऐसा नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अनुसूचित वर्ग के लिए काम कर रहे हैं। बिहार चुनाव के परिणाम इसका उदाहरण है। उधर किसान आंदोलन को लेकर जिस तरह का राजनीतिक माहौल देश में बना हुआ है, उसके चलते कुछ लोग इस बात के कयास लगा रहे हैं कि भाजपा Punjab में पिछड़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन इन्हीं कयासों के बीच एक अहम सवाल ये भी उठता है कि क्या Punjab भाजपा के पास वास्तव में खोने के लिए इतना सब कुछ है, या फिर राज्य के इतिहास में पहली बार केसरिया पार्टी के ऐसे चौतरफा विरोध ने भाजपा को चर्चा का केंद्र बिंदु बनाकर राजनीतिक गलियारों में लौटने का अवसर दिया है। फिलहाल स्थिति कुछ ऐसी ही है। राजधानी चंडीगढ़ से लेकर अंतर्राष्ट्रीय भारत पाकिस्तान सीमा पर स्थित देश के आखिरी गांव पुल कंजरी तक अगर कोई चर्चा या बहस का केंद्र बिंदु है तो वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्र की भाजपा सरकार है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि इन कृषि कानूनों ने मौजूदा हालातों में किसान बहुल Punjab में भाजपा के लिए रास्ता और भी मुश्किल, चुनौतीपूर्ण कर दिया है। लेकिन एक सच ये भी है कि हर चुनौती अपने आप में एक अवसर लेकर आती है। शुरुआती दौर में बेशक किसान आंदोलन को राज्य भर में हर वर्ग का भरपूर समर्थन मिल रहा हो, लेकिन अब वैसा नहीं है। किसानों द्वारा रेल या सड़क मार्ग अवरुद्ध करने से या फिर शहरी क्षेत्रों में लगातार जारी धरना प्रदर्शनों के चलते जिस तरीके से त्योहारों में भी बाजार में अराजकता और मंदी का माहौल रहा, उससे व्यापारियों और उद्योगपतियों ने प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में इस आंदोलन से दूरी बनाना आरंभ कर दिया है। जिस तरीके से Congress सरकार द्वारा रेल और सड़क मार्ग रोकने या फिर प्रदर्शनकारियों पर किसी भी तरह की पुलिस कार्रवाई न करने का ऐलान किया गया है, अकाली भाजपा गठबंधन टूटने के उपरांत Shiromani Akali Dal अपने बिखरे हुए मूल वोट बैंक को हासिल करने की जुगत में पंथक कट्टरता को प्राथमिकता दे रहा है। उससे आमजन में अनेक आशंकाएं जन्म ले रही हैं। ठीक वैसी ही आशंकाएं जो 2017 के विधानसभा चुनाव से पहले उस समय पनपी थी जब आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल ने कुछ अराजकतावादी सोच के लोगों के साथ बैठक की थी और चुनावी बाजी ऐसी पलटी थी कि वही आम आदमी पार्टी जिसकी सरकार बनना लगभग तय माना जा रहा था, मात्र 20 सीटों पर सिमट गई थी। पिछले 23 सालों में सूबे की राजनीतिक बिसात पर पहले से ही हाशिए पर बैठी भाजपा के लिए गंवाने को अब बहुत कुछ है नहीं। साल उन्नीस के विधानसभा चुनावों में Shiromani Akali Dal के बहिष्कार के बीच बागी अकालियों ने जहां अट्ठावन सीटों पर चुनाव लड़ा, केवल तीन सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं भाजपा ने छियासठ विधानसभा क्षेत्रों में अपने प्रत्याशी उतारकर छह पर जीत दर्ज की थी। लेकिन पिछले दो दशकों में राज्य में भाजपा केवल अकाली दल की छाया ही बनकर रह गई थी, जिस कारण भाजपा में अंदर ही अंदर ये सुगबुगाहट थी कि वो गठबंधन से मुक्त हो और एक बार स्वयं अपने दम पर चुनौतियों का सीधे तौर पर सामना करे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।